Hello everyone, welcome to Edu Arena. तो देखो, दुनिया भर में जितनी भी vaccine बनती हैं तो कई स्टेज के बाद मार्केट में आती हैं, जिसमें phase one, phase two, phase three and phase four शामिल होते हैं। आज हम बात करेंगे कि phase 3 ट्रायल सबसे Complicated क्यों होता है और astrazeneca, जो कि ब्रिटेन की कंपनी, फार्मा कंपनी है, उसके vaccine ट्रायल को क्यों रोका गया था हाल ही में, सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। हर वीडियो को नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए व बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। तो देखो, दुनिया भर में कोरोना के केस 3 करोड़ से ज़्यादा हो चुके हैं और डेथ भी 10 लाख के आसपास हो चुकी हैं। और कई सारे देश vaccine तैयार करने में लगे हुए हैं, जिसमें Bharat, US, Russia, China, UK और भी बहुत सारे देश हैं। भारत की बात करें तो Serum Institute of India, Bharat Biotech जैसी कंपनियां लगी हुई हैं। यूके में astrazeneca ये फार्मा कंपनी लगी हुई है। इसके अलावा यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड, ये दोनों भी vaccine development पर काम कर रहे हैं। जिसमें अगर बात करें दुनिया भर की, तो दुनिया में केवल 3 ही ऐसी vaccine है अभी तक जो कि phase 3 trials पर काम कर रही हैं, phase 3 ट्रायल कंप्लीट करने पर आगे चल रही हैं, राइट। और इसमें astrazeneca की vaccine भी शामिल है। ऑलराइट, तो सबसे पहले देखते हैं what happened recently. Recently हुआ क्या? तो देखिए, जो यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड है और जो astrazeneca फार्मा कंपनी है ब्रिटेन की, वो एक vaccine डेवलप कर रहे हैं जिसका नाम है A Z D one triple two, right. ये vaccine का नाम है और ये अवेलेबल हो सकती थी कमर्शियली, ठीक है, मार्केट में मिड 2021 तक। लेकिन ये जो phase 3 trials चल रहे हैं इस कंपनी की vaccine के, उन trials को रोक दिया गया था हाल ही में ब्रिटेन के अंदर, क्योंकि जो वॉलेंटियर था एक, जिसको vaccine दी गई थी टेस्टिंग के लिए, एक वॉलेंटियर उनमें से बीमार पड़ गया था। इसके बाद vaccine का ट्रायल रोका गया, लेकिन अगेन trials स्टार्ट कर दिए गए हैं यूके के अंदर। देखो, कोई भी vaccine कमर्शियली लॉन्च होने से पहले 4 स्टेज से होकर गुजरती है, ठीक है, जब वह लोगों के लिए अवेलेबल होती है। After a drug has proven itself safe in a variety of animals, mice, rabbits, hamsters and primates. ये जो जीव हैं ये ह्यूमन लाइक बिहेवियर इंडिकेट करते हैं, इसलिए vaccine को इन पर ट्राई किया जाता है। अगर सब कुछ ठीक रहता है तो vaccine एंटर कर जाती है फेज 1 trials के अंदर। अब एक एक करके देख लेते हैं phase 1, phase 2, phase 3 and phase 4 trials क्या क्या होते हैं, किस तरीके की चीजें होती हैं इन trials के अंदर। तो phase 1 trials की बात करें तो यहाँ पर जो है 10 से 50 वॉलेंटियर्स को सेलेक्ट किया जाता है जिन पर vaccine को इंजेक्ट किया जाएगा, और यहाँ पर वॉलेंटियर्स को छोटी-छोटी डोजेस दी जाती हैं vaccine की, और यहाँ पर चेक किया जाता है कि कोई साइड इफेक्ट्स तो नज़र नहीं आ रहे हैं। अगर कोई साइड इफेक्ट्स नज़र आते हैं तो vaccine का ट्रायल वहीं पर रोक दिया जाता है। अगर सब कुछ ठीक रहता है तो vaccine एंटर कर जाती है phase 2 trials के अंदर।
अब देखो फेज टू ट्रायल्स के अंदर लगभग हंड्रेड वॉलंटियर्स को शामिल किया जाता है और इस फेज के अंदर चेक किया जाता है कि कितनी डोजेस की आवश्यकता है ताकि हमें जो हमें डिजायर्ड रिजल्ट चाहिए वो मिल सके। तो यहाँ पर डोजेस तय की जाती हैं कि डोज ज़्यादा देनी है या कम देनी है, राइट। इन सब चीज़ों चीज़ों को यहाँ पर चेक किया जाता है। और अगर कोविड नाइन्टीन की बात करें तो यहाँ पर चेक किया जाएगा कि एंटीबॉडीज़, जो भी vaccine हम इंजेक्ट कर रहे हैं बॉडी में, वो एंटीबॉडीज़ बॉडी के अंदर बना रही है या नहीं, राइट, ये चेक किया जाता है। और एक चीज़ और चेक की जाती है कि टाइप ऑफ लिम्फोसाइट, लिम्फोसाइट के अंदर टी सेल्स, देखिए जो लिम्फोसाइट होती हैं वाइट ब्लड सेल्स होती हैं जो कि हमें हमारे शरीर को सुरक्षा प्रदान करती हैं, ठीक है, बैक्टीरिया से या वायरसेस से। तो इसी का पार्ट है टी सेल्स। तो ये भी चेक किया जाता है कि टी सेल्स का डेवलपमेंट हो रहा है बॉडी के अंदर या नहीं हो रहा है। तो इन सारी चीज़ों को यहाँ पर फेज टू ट्रायल्स के अंदर देखा जाता है। phase 3 ट्रायल्स के अंदर vaccine को मल्टीपल लोकेशंस में, जैसे कि astrazeneca अपना ट्रायल्स चला रही भारत में, ब्रिटेन में, यूएस और कई जगह भी ट्रायल्स चल रहे हैं astrazeneca की vaccine के। तो कई सारे देशों में एक साथ ट्रायल्स स्टार्ट किए जाते हैं। अब देखिए कई सारे देशों में एक साथ ट्रायल्स स्टार्ट होंगे तो हर देश में हर तरह के लोग पाए जाते हैं, तो यहाँ पर डेमोग्राफिक वेरिएबिलिटी भी चेक की जाती है। और देखो phase 3 ट्रायल्स जो काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है क्योंकि कई सारी कंट्रीज में इसको लॉन्च किया जाता है और काफ़ी ज़्यादा इसमें टाइम भी लगता है क्योंकि वॉलंटियर्स की संख्या भी काफ़ी ज़्यादा होती है। अब देखो बात करते हैं what happened exactly with AstraZeneca vaccine. AstraZeneca की vaccine के साथ एग्जैक्टली हुआ क्या था, तो मैंने जैसे पहले बताया था इसका नाम A Z D one triple two है, राइट। इसके ट्रायल्स के लिए तीस हजार वॉलंटियर्स यूएसए के अंदर सेलेक्ट किए गए और पुणे की कंपनी है जो हमारी इंडिया की सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, इसने इंडिया में सिक्सटीन हंड्रेड वॉलंटियर्स सेलेक्ट किए और मल्टीपल लोकेशंस में यूके के अंदर भी ट्रायल्स चल रहे थे इस कंपनी के, राइट। लेकिन यूके में एक पेशेंट को स्पाइनल कॉर्ड में प्रॉब्लम आई, ठीक है, आफ्टर इंजेक्टिंग vaccine. इसके बाद vaccine को रोक दिया गया था यूके के अंदर, यूएसए के अंदर और इंडिया में भी इसके ट्रायल्स रोक दिए गए थे। हालांकि फिर बाद में रेगुलेटर से इसको इनको अनुमति मिल गई और ट्रायल्स अगेन स्टार्ट हो गए। देखो अब अगर बात करें कि आगे हुआ क्या, तो ट्रायल्स जैसे मैंने पहले बताया हाल्ट कर दिए गए थे globally. इसके बाद जो है एक इंडिपेंडेंट रिव्यू कमेटी बनी जिसमें ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी भी शामिल थी। इन्होंने जो है सारी चीज़ों को चेक किया और इसके बाद अपनी रिपोर्ट सबमिट की हेल्थ मिनिस्ट्री को यूके के, राइट। इसके बाद जब यहाँ से इनको परमिशन दी गई, अगेन ट्रायल्स स्टार्ट हो गए। और इसके बाद हमने phase one, phase two, phase three की बात कर ली। अब आते हैं फेज फोर। देखिए जैसे ही phase 3 कंप्लीट होता है, यानी कि जो मेन हर्डल्स थी हमारी vaccine development में phase one, phase two and phase three, वो कंप्लीट हो गई, तो फेज फोर में ज़्यादा कुछ बचता नहीं है।
राइट। यहाँ पर क्या होता है कि ड्रग को अप्रूव कर दिया जाता है कमर्शियली और लाइसेंस, कंपनियों को लाइसेंस दे दिया जाता है कि वो जो है इसका प्रोडक्शन कर सकें। इसके बाद प्रोडक्शन इंक्रीज किया जाता है। आप देखिए प्रोडक्शन जब इंक्रीज होगा तो यहाँ पर स्टोरेज बिल्डअप भी चाहिए जहाँ पर हम इस vaccine को स्टोरेज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, ये प्रिपरेशन करनी होती है। इसके बाद जब phase 3 ट्रायल कंप्लीट होता है, और जब ये phase 3 ट्रायल कंप्लीट होता है और ये जब vaccine मार्केट में जाती है तो यहाँ पर सर्विलांस किया जाता है कंपनियों द्वारा, मॉनिटर किया जाता है किसी भी एडवर्स रिएक्शन को या फेलियर को, right. Phase 1, phase 2 and phase 3 में तो ये सारी चीज़ें हो जाती हैं, लेकिन इसके बाद मार्केट में पहुंचने के बाद, क्योंकि मार्केट में जब पहुंचती है तो काफ़ी ज़्यादा लार्ज ग्रुप में पीपल्स को जो है यह दिया जाता है vaccine, इसलिए एडवर्स रिएक्शन के आने की संभावना बनी रहती है, तो इसको मॉनिटर किया जाता है। और कंपनियों को यह लागू होता है कि वो अपना पीरियोडिक डाटा, जो ड्रग कंट्रोलर्स होते हैं हर एक देश के अंदर, ठीक है, जो इनको नोट प्रदान करते हैं, उनको ये अपना डाटा पीरियोडिकली भेजते रहते हैं ये सारी चीज़ें सही चल रही हैं या नहीं। तो I hope आप समझ गए होंगे किस तरीके से vaccine को डेवलप किया जाता है, क्या स्टेज होती हैं। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching.